तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंडियन सिनेमा की चार बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें सलमान खान की फिल्म tiger 3, शाहरुख खान की फिल्म पठान, ऋतिक रोशन की फिल्म फाइटर और राजकुमार राव की फिल्म stree 2 शामिल है। और आपको बताएंगे कौन सी फिल्म ने मारे शुरुआती 10 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर बाजी, कौन बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म बनी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों, यह सब जानने से पहले अगर आप शाहरुख खान, सलमान खान, ऋतिक रोशन या राजकुमार राव में से कौन से सुपरस्टार के सबसे बड़े फैन हैं, हमें कमेंट में ज़रूर बताना। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं शाहरुख खान की फिल्म पठान के बारे में। तो आपको बता दूं, सत्तावन करोड़ से ओपनिंग लेने वाला ये फिल्म अपने दूसरे दिन 70 करोड़ की कमाई की, जबकि तीसरे दिन इंडिया से उनचालीस करोड़ का कलेक्शन किया और शुरुआती 10 दिनों तक आते आते इस फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 378 करोड़ 15 लाख का हो गया था। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस एपिसोड की दूसरी बड़ी फिल्म फाइटर के बारे में। तो आपको बता दो, 250 करोड़ के बिग बजट से बनने वाला ये फिल्म, जिसमें आपको ऋतिक रोशन के साथ अनिल कपूर और दीपिका पादुकोण का काफ़ी अच्छा रोल देखने को मिला था। और बात करें फिल्म की कलेक्शन की, तो फाइटर फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज होते ही अपने पहले दिन इंडिया से 22 करोड़ 50 लाख का नेट कलेक्शन किया, दूसरे दिन उनचालीस करोड़ 50 लाख का, तीसरे दिन 27 करोड़ 50 लाख का कारोबार किया और शुरुआती 10 दिनों तक आते आते इस फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक सौ बासठ करोड़ का हो गया था। तो दोस्तों, आप बात करते हैं इस एपिसोड की तीसरी बड़ी फिल्म tiger 3 के बारे में। तो आपको बता दूं, मनीष शर्मा के डायरेक्शन से बनने वाला ये फिल्म, जिसमें आपको सलमान खान के साथ कैटरीना कैफ देखने को मिला था। अगर बात करें फिल्म की कलेक्शन की, तो tiger 3 फिल्म अपने पहले दिन इंडिया से 44 करोड़ 50 लाख से ओपनिंग की, तो दूसरे दिन के कलेक्शन में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला और उनसठ करोड़ की कमाई की। और शुरुआती 10 दिनों तक आते आते इस फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 243 करोड़ का हो गया था। तो दोस्तों, आप बात करते हैं stree 2 फिल्म की, तो stree 2 फिल्मों को अमर कौशिक ने डायरेक्ट किया, जिसका बजट 50 करोड़ रुपया है। इसी के साथ फिल्मों को 4600 स्क्रीन के साथ रिलीज़ किया गया और इतने ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज़ होने की वजह से stree 2 फिल्म अपने पहले दिन हिंदी बॉक्स ऑफिस पर पठान, फाइटर, tiger 3 का रिकॉर्ड तोड़ते हुए 60 करोड़ का कलेक्शन किया और 60 करोड़ से ओपनिंग लेने वाला यह फिल्म अपने पहले हफ्ते 274 करोड़ की कमाई की, तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 378 करोड़ का कारोबार किया। तो stree 2 फिल्म अपने नौवें दिन 16 करोड़ की कमाई की। अगर बात करें फिल्म की 10 दिनों की कलेक्शन की, तो stree 2 फिल्म अपने 10वें दिन यानी आज इंडिया से लगभग 12 से 13 करोड़ कमाती नजर आ रही है, जिसे इस फिल्म का कलेक्शन शुरुआती 10 दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 308 करोड़ का हो जाएगा। तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 465 करोड़ का आंकड़े को टच कर लेगी। तो दोस्तों, आज के कलेक्शन के मामले में शाहरुख खान की फिल्म पठान ने मारी बॉक्स ऑफिस पर बाजी और शाहरुख खान बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार।